Hello everyone, welcome back to our channel Rise for Excellence आज की इस वीडियो में हम 5th June के जो है वो current affairs discuss करने वाले हैं तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं तो हमारा आज का first question है कि नीती आयोग Sustainable Development Index जो है उसमें किस state ने top किया है? तो हमारे options हैं बिहार, उत्रप्रदेश, हिमार्चल प्रदेश और केरला तो इस question का correct answer है केरला केरला ने जो है वो फिर से top किया है नीती आयोग Sustainable Development Index में और हिमार्चल प्रदेश और तमिल नाडो जो है वो second number पे रही हैं अगर हम नीती आयोग की बात करें तो नीती आयोग का पुल फॉर्म है The National Institution for Transforming India और इसको फॉर्म किया गया था 1st January 2015 में नीती आयोग जो है वो Public Policy Think Tank है Government of India का और इसको क्यों establish किया गया था ताकि हमारे जो sustainable development goals हैं उनको पूरा किया जा सके state governments के cooperation के साथ यहाँ पर यह जीज़ important है कि नीती आयोग जो है वो bottom-up approach पे काम करता है उसका मतलब यह है कि state government से जो है वो suggestions आते हैं और पर central government जो है उसके काम करती है अगर नीती आयोग के CEO की बात करें तो वो है आमिताग कान Formation की बात करें तो वो हुई थी 1st January 2015 में headquarters जो है वो है New Delhi में और नीती आयोग की chairperson होते है नुरिंद्र मोती यानि की Prime Minister of India हमारा next question है कि International Day of Innocent Children Victims of Aggression जो है वो कब मनाया जाता है तो हमारे options है 4th June, 5th June, 3rd June and 1st June तो इस question का correct answer है 4th June 4th June को जो है वो यह day मनाया जाता है इसको established किया गया था 19 August 1982 में और अगर आप इसका purpose देखें तो इसका purpose है कि वो बच्चे जिनको mentally या physically या emotionally abuse किया जाता है जो इस चीज के victims हैं उनके pain को जो है acknowledge करना कि उनको किस तरह से जो है वो suffering सहनी पड़ती है और इस day को जो है वो इसलिए मनाया जाता है ताकि लोगों को यह पता लगे कि जो बच्चे हैं वो कैसे सफर करते हैं उसका क्या impact होता है उनके उपर और जो बच्चे हैं उनके rights के बारे में भी लोगों को पता चलें हमारा next question है कि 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 कंट्री में जो है first human case H10N3 bird flu का जो है वो report किया है हमारे options है इंडिया, US, Germany and China तो इस question का correct answer है China, China में जो है वो first human case आया है इस H10N3 bird flu का और अगर आप देखें तो यह bird flu जो है specially उन लोगों में जादा फैल रहा है जो कि poultry के साथ काम करते हैं poultry का meaning है जो birds के साथ काम करते हैं और specially वो birds जो domestic है meaning जो हम अपने घर के लिए यूज करते हैं specially अंडों के लिए या फिर उनका flesh खाते हैं जैसे कि ducks होगी, chicken होगया, ऐसे करके तो उन लोगों में जो है यह bird flu जो है वो जादा फैल रहा है H10N3 जो है वो influenza A virus का subtype है और यह influenza जो है वो cause कर सकता है और specially अभी जो है यह avian species मतलब birds में present है according to Centers for Disease Control and Prevention उनका मानना यह है कि यह disease जो है wild aquatic birds में जो है वो अभी है और यह बाकी animals को जो है वो भी harm कर सकता है अभी तक यह बोला जा रहा है कि यह जो flu है यह humans को जो है easily effect नहीं करता है लेकिन जो infected birds है वो इस flu को जो है अपने saliva या mucus से drop करते है और humans अगर उस virus को जो है बहुत जादा inhale कर लेते हैं eyes से, nose से, mouth से तो वो जो droplets है उनको वो effect कर सकते हैं हमारा next question है कि कि किस company ने First Asia Pacific Public Sector Cyber Security Executive Council जो है वो launch की है अगर आप options देखें तो है Samsung, Microsoft, Apple and Sony तो इस question का correct answer है Microsoft और यह जो company है इस नहीं council इसलिए बनाई है ताकि जो cyber security है उस पे ध्यान दिया जा सके इसमें जो है अलग अलग government and state agencies से जो है वो policy makers जो है साथ में काम करेंगे इस council का जो aim है वो है public private partnership जो है cyber security उसको exalate करना उसको strong करना ताकि यह जो cyber attacks होते हैं इन पे ध्यान दिया जा सके अगर Microsoft की बात करें तो यह American multinational technology company है और इसके जो headquarters है वो है Washington में अगर इसके foundation की बात करें तो 4th April 1975 को जो है इसको बनाया गया था United States में इसके CEO जो है वो है सत्या नडेला और इसके founders जो है वो है Bill Gates and Paul Allen हमारा next question है कि recently किस country का जो है largest warship खार्ग जो है वो गल्प और हमान में डूब गया fire के कारण हमारे options है ओमान, Saudi Arabia, Iran and Sudan तो इस question का correct answer है इरान, इरान का जो largest warship खार्ग था वो आग लगने के कारण जो है गल्प और हमान में डूब गया है लेकिन अच्छी बात ही है कि किसी की भी जान नहीं गई है यह यहां का जो है Navy का सबसे largest warship था अगर हम इरान की बात करें तो इरान को जो है पर्शिया भी बोला जाता है और officially इसको बोला जाता है The Islamic Republic of Iran यह country जो है Western Asia में है इसकी capital है तहरान के president है हसान रोहानी, currency है Iranian real, official language जो है वो है पर्शियन और इरान जो है वो अपने architecture के लिए बहुत famous है हमारा next question है कि जो महाराष्टा government है उसने कितना percent reservation announce किया है Marathas community को जो EWS category में आती है तो हमारे options है 20%, 10%, 50%, and 40% इसका correct answer है 10% EWS की perform देखें तो economically weaker sections Marathas जो इस category में आते हैं उनको 10% का जो है वो quota मिलेगा government jobs में एक और important point की बात करें तो महाराष्टा government में जो है June 2nd 2021 को ये announce किया है कि जो village covid free होगा उसको और 50 lakh का जो है prize मिलेगा जो भी village जो है उस contest में first आएगा अगर महाराष्टा की बात करें तो महाराष्टा जो है वो इंडिया का second most populous state है इसका capital है मुंबई, governor है भगत सिंग पुश्यारी, chief minister है उत्व ठाकरे इसका state animal है giant squirrel, state bird की बात करें तो green imperial season है state tree जो है वो mango है और state flower है जरूर चले अब कल के question की बात कर लेते हैं हमारा कल का question था कि state government ने जो है उडान scheme को launch किया है international menstrual hygiene day के उपर तो उसका correct answer है पंजाब ने पंजाब ने जो है free sanitary pads जो है provide करने का फैसला लिया है अंडर उडान scheme और इस ceremony की launch पे जो है 1 lakh package जो है sanitary pad के वो distribute की गए थे हमारा आज का question है कि pharmacy ने किसको acquire किया है to create India's largest online pharmacy इंडिया का largest online pharmacy बनाने के लिए pharmacy ने इसको acquire किया है तो आप हमारे को यह answer जो है वो comment box में लिख कर बताएं अगर आपको यह video अच्छा लगए हो तो please हमारे चानल को subscribe and share करें Thank you